हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। नेवी चिल्ड्रन स्कूल यानी कि आप यहाँ पे थंबनेल में दिख रहा होगा आपको नेवी स्कूल। तो नेवी स्कूल से देखिए नई टीचर की रिक्रूटमेंट आई है और देखिए इसमें ना प्रोसेस को कंप्लीटली फॉलो किया जाएगा। तो जैसे केवीएस में, एनवीएस में अगर आप उसकी तैयारी कर रहे हो तो डेफिनेटली ये फॉर्म आप जरूर अप्लाई कर लें। इस वैकेंसी को नहीं छोड़ने का मतलब यही है कि आप आने वाले जो बड़े रिक्रूटमेंट है, जो आपका पैशन है, ड्रीम आप फॉलो करना चाहते हो केवीएस में या फिर एनवीएस में, D triple S B, E M R S में जॉब करने के लिए, तो उनके लिए ये वैकेंसी है, क्योंकि इनमें सभी स्टेप को फॉलो किया जाएगा। आपकी टीचिंग प्रोफेंसी को भी चेक किया जाएगा, आपके अंदर टैलेंट कितना है, एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो या नहीं, तो सब आपके जो अलग-अलग जो क्वालिटीज़ है उसको यहाँ पे चेक जो है चेकआउट किया जाएगा। यहाँ से देख लीजिए पीजीटी, टीजीटी और पीआरटी की बात मैं कर रहा हूं। अब यहां से सब्जेक्ट आप पहले देख लें, अगर आपका इन सब्जेक्ट्स में से बन रहा है तो आप पूरी वीडियो देखिए, अदरवाइज आप इसे छोड़कर जा सकते हैं। आखिरी डेट इसकी देखिए 16/11/2024 है और सैलरी पचास हज़ार, अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग सैलरी आपको यहाँ पे मिलेगी। बहुत ही हैंडसम सैलरी आपको यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है। तो 16 तारीख तक आपको ऑनलाइन आप आवेदन कर देना है, सॉरी स्पीड पोस्ट के माध्यम से जो है आवेदन कर देना है। उसके बाद इसके बाद जो है आपको एग्जाम के लिए फिर ये इंटरव्यू वगैरह के लिए जो है कॉल करेंगे। यहाँ से देख लीजिए पीजीटी में commerce, history, political science, English, physics, chemistry, geography और हिंदी सब्जेक्ट के लिए रिक्रूटमेंट है। टीजीटी की बात करूँ यानी Trained Graduate Teacher की, तो social science, English, science, math, Hindi और संस्कृत की रिक्रूटमेंट आई है। इसके अलावा पीआरटी में जनरल सब्जेक्ट सभी का और हिंदी से अलग से रिक्रूटमेंट आई हुई है। अब आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगा, आप लोग नीचे कमेंट करके आप अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख दें, ताकि आपके डिस्ट्रिक्ट से जब भी इस तरह की रिक्रूटमेंट आए, ये बड़े स्कूलों की रिक्रूटमेंट आए, उसकी सूचना मैं आपको दे सकूं। तो नीचे कमेंट करके आप अपने डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का नाम लिख दें, ताकि आने वाले समय के लिए मैं आपके लिए और भी वीडियोज़ बना सकूँ। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और डिटेल में जो है समझने की कोशिश करते हैं कौन-कौन से पोस्ट की वैकेंसी आई है। हाँ, एक और बात, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाइए। टेलीग्राम पे आपको ये पीडीएफ जो है फ्री ऑफ कॉस्ट में मिल जाएगा। कल मैंने असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी को भी अपलोड किया था और एक नेवी स्कूल की जो रिक्रूटमेंट आई थी उसके बारे में भी बताया था। तो दोनों वीडियोज़ के जो भी पीडीएफ हैं वो आपको टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल करा दिया गया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Whatsapp Channel का भी लिंक है, व्हाट्सएप से भी आप हमारे साथ कनेक्ट हो जाइए, वहां पे आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन मिलती रहती है। तो यहाँ से देख लीजिए, Post Graduate Teacher की बात करूँ तो यहाँ से देखिए कॉमर्स, हिस्ट्री, ये मैंने आपको पहले बता रखा है। इलेवन ट्वेल्व को आपको पढ़ाना है। मास्टर डिग्री आपके पास 55% के साथ होना चाहिए। साथ में बैचलर ऑफ एजुकेशन डिग्री भी आपका जो रिलेवेंट सब्जेक्ट है उसमें होना चाहिए 50% के साथ। बीएड यानी कि सीधा सीधा बात है। इसके अलावा should study subject at both, देखो ये सीधी सीधी बात है कि आपने प्लस टू में और ग्रेजुएशन में वो सब्जेक्ट पढ़ा है। जैसे कि पीसीएम लेने वाले, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ लेने वाले, उनका ग्रेजुएशन में भी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होना चाहिए, इसका ध्यान में रखिएगा। एक्चुअली बहुत सारे लोग क्या करते हैं, हिंदी लेकर के वो जो है आगे बढ़ जाते हैं और फिर छोड़ देते हैं उसे, तो इन चीज़ों को ध्यान में रखना है आपको। आगे देखिए टीजीटी की बात करूँ तो यहाँ पे सब्जेक्ट मैंने आपको पहले बता रखा है, टाइम आपका वेस्ट नहीं करूंगा।
बैचलर्स में यानी कि ग्रेजुएशन में आपका 50 परसेंट सॉरी 55 परसेंट होना अनिवार्य है। बीएड में आपका 50 परसेंट होना अनिवार्य है। उसके अलावा यहाँ पे देखिए सीटेट की मांग इन्होंने नहीं की है। There is a no requirement of a CTET. आगे देख लीजिए, वही बात है कि आपने जो सब्जेक्ट प्लस टू में पढ़ा है, ग्रेजुएशन में भी वो सब्जेक्ट आपका होना जरूरी है। प्राइमरी की अगर बात करें तो यहाँ पे देखिए बैचलर्स डिग्री होना जरूरी है, यानी कि ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए। साथ में बैचलर ऑफ एजुकेशन बीएड वाले को ये अप्लाई करने के लिए दे रहे हैं, साथ में डीएलएड वाले को भी अप्लाई करने के लिए दे रहे हैं, और 50 परसेंट एटलीस्ट आपका जो है होना जरूरी है। 55 परसेंट ग्रेजुएशन में और डीएलएड वगैरह जो आपने किया है, बीएड किया है, वो 50 परसेंट के साथ होना जरूरी है। अब देखिए प्लस टू वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि प्लस टू वाले नहीं कर सकते हैं। प्लस टू और जो आपने बीटीसी कर रखा है, जीबीटी कर रखा है, डीएलएड कर रखा है, जिस नाम से आपके स्टेट में जाना जाता है, उससे आपका काम बन जाएगा। स्पोर्ट्स इंस्ट्रक्टर की भी रिक्रूटमेंट है, इसके अलावा एक्टिविटी टीचर की भी रिक्रूटमेंट है। अब एज के बारे में जान लीजिए, 21 से 50 के बीच में आपका 21 1 जुलाई 2025 को होना चाहिए। कितना? 21 से 50 के बीच में आप, अगर आपकी एज आती है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आगे देखिए, जो कि नेवी चिल्ड्रन स्कूल में पढ़ा चुके हैं, उनकी एज अगर 55 भी है तो वो भी आप वो भी जो है अप्लाई कर सकते हैं। पाँच साल की एज रिलैक्सेशन उनको मिल जाएगी। Other common requirement should have good personality with excellent communication skill in English and ability to communicate in Hindi. आपके पास हिंदी और इंग्लिश दोनों में फ्लुएंसी होनी चाहिए, अच्छे से आप बात कर सको, इस बात का ख्याल रखेंगे आप। Should possesses working knowledge of a computer, AI tool, यानी कि ये सब आपको आना चाहिए। कंप्यूटर वगैरह जो है, एमएस ऑफिस वगैरह जो है आप अच्छे से चला सको। Should be physically and जो मेडिकली फिट है, यानी कि आपका जो है, और हाई मॉरल कैरेक्टर आपका होना चाहिए, ठीक है। B Ed through distance education, candidate who have acquired B Ed in distance mode before the year 2014 और इन फाइव और मोर एक्सपीरियंस, वो अप्लाई कर सकते हैं। देखिए <clears throat> कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आपने बीएड कर रखा है डिस्टेंस मोड से तो भी 2014 से पहले कर रखा है तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म जो है डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ से वेबसाइट है W W W dot N C S Mumbai dot com से आप जाकर वेबसाइट से डाउनलोड कर लीजिए, या फिर रजिस्टर पोस्ट से या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से आप इसे 16 नवंबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि ये जो वैकेंसी है वो नेवी चिल्ड्रन स्कूल मुंबई से आई है। Candidate are ensure all personal particulars, email, mobile number, filling application form, यानी कि आपको जो है ईमेल आईडी वगैरह जो है सब कुछ जो है सही सही भरना है ताकि ये आपसे जो है कॉन्टैक्ट बैक कर सके। इनकम्प्लीट वगैरह को जो है ये रिजेक्ट कर देंगे, ये बात इन्होंने बता दिया गया है, ये आपके इनके द्वारा बता दिया गया है। अब यहाँ से देखिए जो टेस्ट है आपका वो 7 दिसंबर को शेड्यूल है, पहले ही बता रखा है कि कब कब क्या होगा। 16 दिसंबर 2024 को एप्लीकेशन आ जाना चाहिए। 27 को ये शॉर्ट लिस्टेड जो रिटन एग्जाम के लिए जिनको बुलाएंगे वो यहाँ पे कर देंगे। 7 दिसंबर को ये बता देंगे कि आपका जो है कॉमन टेस्ट कब होगा, ये भी इन्होंने बता रखा है। 23 को जो है इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और रिटन टेस्ट के लिए देखिए इन्होंने बता रखा है पीजीटी का कब से कब होगा, डेट वगैरह सब कुछ ईच एंड एवरीथिंग इन्होंने बता रखा है। एप्लीकेशन फॉर्म इनके वेबसाइट पे मिल जाएगा। अगर नहीं मिल रहा हो तो आपको क्या करना है, नीचे कमेंट कर देना या फिर टेलीग्राम पे या फिर यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पे मेल कर लीजिएगा। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh, आपको मैं पीडीएफ अवेलेबल करा दूंगा, टेलीग्राम पे भी अवेलेबल करा दूंगा। वीडियो को आपने यहाँ तक देखा, प्यार दिया, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर भी कर दें इस वीडियो को, ताकि और लोग भी चैनल के साथ जुड़ पाएँ। Thank you so much for watching this video. Have a good day.